जै स्री कृष्णा दिवाली के दिन इस कथा को अवश्य सुनना चाहिए दिवाली की कथा इस प्रकार है एक बार शौनकादिक रिश्यों ने सनत कुमार्जी से पूछा भगवन दिवाली के अवसर पर स्री गनेश जी के साथ लक्ष्मी जी के साथ अन्य देवी देवताओं का पूजन क्यों किया जाता है जबकि दिवाली का परव विसेस्ता लक्ष्मी पूजन का ही है रिश्यों की बात सुनकर सनत कुमार्जी कहने लगे हे रिशियो जब देट्य राज बली ने अपने बाहु बल से अनेक देवताओं को बंदी बना लिया तो कार्तिक अमावश्या के दिन स्वयम विश्णो भगवान ने वामन रूप धाण करके उसे बांद लिया और समस्त बंदी बनाये गए देवताओं को कारागार से मुक्त करा दिया कारागार से मुक्त होकर सभी प्रमुख देवों ने चीर सागर में लक्ष्मी सहित विश्राम किया इस कारण दिपावली के दिन लक्षमी पूजन के साथ अन्य देवताओं के भी पूजन वे सयन की विवस्ता करनी चाहिए ऐसा करने से लक्षमी अन्य देवताओं के साथ वहीं विश्राम करेगी लक्षमी जी तथा देवताओं के सैन के लिए ऐसी सैया बिछानी चाहिए जिसको किसी प्राणी के लिए नय प्रयोक किया गया हो उस सैया पर सुन्दर नवीन वस्तर वच्चादर बिछाकर तकिया रजाई आदि लगा देनी चाहिए उसके बाद में सुगंदित पुष्प कमल भी सैया पर बिछाएं क्योंकि लक्षमी जी का निवास प्राय कमल में रहता है हे रिशियो इस प्रकार विदी पूर्वक स्रद्दा युक्त होकर देवताओं भगवती लक्षमी के पूजन से वेस्ताई निवास करती है भगवती लक्षमी के भोग के लिए गाय के दूद के खोय से मिस्री, लौंग, कपूर एवं इलायची आदे सुगंदित द्रव्य मिला करके लड़ू बनाना चाहिए रिश्यों ने पूछा बगवन जब राजा बली ने लक्षमी जी वे देवताओं को अपने वस्मे कर लिया था तो फिर लक्षमी जी ने उसका त्याग कब किया सनत कुमार जी ने उत्तर दिया है रिश्यों एक बार देवराज इंद्र से बहबीत होकर राजा बली कहीं जाच्छिपा इंद्र ने उसे डूणने का प्रयाटन किया तबी उन्होंने देखा कि बली घदे का रूप धार्ण करके एक खाली घर में समय व्यतीत कर रहा है ते हुए काल समय की महत्ता समझाई उनमें बात्चे चल रही थी कि उसी समय देट्यराज बली के सरीर से अत्यंत दिव्य रूपी एक स्त्री निकली उसे देख इंदर ने पूछा हमेरे सरी से निकलने वाली है आवा युक्त स्तृ डेवी तथा आसुरी है या मानवी है राजा पली ने उत्तर दिया राजन यह देवी ने आसुरी है नही मानवी है यदि तुम इसके संबंद में अधिक जानना चाहते हो तो फिर इसी से पूछो इतना सुनकर इंद्र ने हाज जोड़कर उस देवी से पूछा देवी तुम कौन हो और देट्याराज का परिच्चा कर मेरी और क्यों बढ़ रही हो तब मुस्कराती हुई सकती रूपास्त्री बोली हे देवेंद्र मुझे ने तो देट्याराज पहलाद के पुत्र विरोचन ही जानते हैं और ने उनके पुत्र बली जानते हैं सास्त्र वित्ता मुझे दुस्सहा भूती और लक्ष्मी के नामों से पुकारते हैं परण तो तुम तथा अन्य देवगण मुझे बली बांती प्रकार से नहीं पहचानते। इंद्र ने प्रश्न किया है देवी जब इतने दीरगकाल तक आपने देत्य राज में वास किया है तो फिर अब इन में ऐसा कौन सा दोस उत्पन हो गया है जो आप इनका परित्याग कर रही हैं आप यह भी बताने की किरपा कीजिए कि आपने मुझे में ऐसा कौन सा गुन द खटा सकता क्योंकि मैं सदेव समय के प्रभाव से ही एक को त्याकर दूसरे के पास जाती हूं इसलिए तुम बली का अनादर नय करते हुए इनका सम्मान करो इंद्र ने पूछा है देवी किरपा कर यह भी समझाए कि अब आप आशूरों के साथ क्यों नहीं रहना चाती है लक्समी जी बोली मैं उसी स्थान पर रहती हूँ जहां सत्य, दान, तप, वरत, पराकरम तथा धर्म रहता है इस समय असुर इस से परा मुख हो गये हैं पूरों जनम में यह सत्यवादी जीतेंद्री तथा ब्रामनों के ही देशी थे पर उन्तु अब यह ब्रामनों से द् रित चूते हैं और अवक्ष भोजन करते हैं साथ ही दरम की मर्यादा तोड़कर विवेंड परकार के मन माने आचरन करते हैं पहले यह उपवाश एवं तप करते थे प्रते दिन सूर्यों देश पूर्वे जागते थे और यथा समय सोते थे परन्तु अब यह देर से जाग प्रती हिनों को नहीं सताते थे और उनकी अनादी से हर परकार की सहयता करते थे परन्तु पहले यह गुरूजन के आज्या अधिकारी थे आज्याकारी तदा सभी काम समय पर करते थे उत्तम भोजन बनाकर अकेले नहीं खाते थे पहले दूसरों को देकर बाद में स्वयम ग्रहन करते थे प्राणी मात्र को सम्मान समस्ते हुए इनमें सोहार्द, उत्साह, निरहंकार, सत्य, छमा, दया, दान, ताप एवं वानी में सरलता आदी सभी गुण विद्यमान थे मित्रों से प्रेम वहवार करते थे परंतो अब इनमें क्रोध आदी की मात्रा बढ़ गई है आलश्य, निद्रा, अप्रसंता, असंतोस, कामुकता तता विवेक हिंता आदी दुर्गुणों की एकता की बाड़ इनमें आ गई है अब इनकी सभी बाते नियम विरुद होने लगी है बड़े बुड़ों का सम्मान वा आग्या पालन ने करना उनका अनादर करते हैं तदा गुरुजन के आने पर आसन छोड़ कर खड़े नहीं होते संतान का सास्त्रोक्त विदी से भली बानती भली प्रकार से पोशन नहीं करते इन सब कारणों से इनके सरीर वे चहरे की कांती छीन हो रही है परस्त्री गमन परस्त्री हरन जुआ शराब चोरी आदी के दुर्गुण अधिक आ जाने के कारण इनकी दार्मिक्ता आस्ता कम ह हो गई है अता इंद्र मैंने निष्चे किया है कि अब मैं इनके पास वास नहीं करूंगी इसी कारण में देत्यों का परित्याक कर तुमारी ओर आ रही हो तुम प्रसनता पूर्वक मुझे अंगिकार करो मेरा वास वहां होगा जहां आशा, स्रद्दा, दृती, शान्ती, जय, छमा, विजित, भावना, संगीत ये आठ देविया भी निवास करेगी चूंकि तुम देवों में अब धार्मिक भावना बढ़ गई है इसलिए अब मैं तुमारे यहां वास करूंगी स्रद्द कुमार जी आगे बोले अतहे रिश्यो जो भी व्यक्ति लक्ष्मी जी क पाना चाहता है उसे तद अनुकूल ही आच्रन करना चाहिए ऐसी दिपावली की कथा है तो ये दिपावली की कथा थी वीडियो को सब लोगों के पास सेर कर देजिए और वीडियो को लाइक जुरूर कर देजिए वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवा प्राप्ट